नमस्कार, स्वागत है आपका स्वास्थ्य चेतना में। मैं हूँ नंदिनी और मेरे साथ हैं भारत सरकार आयुष मंत्रालय के board member doctor Ravindra Porwal. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो दर्शकों, वादे के मुताबिक फिर शनिवार को हाजिर हो गए हैं हम आपका पसंदीदा कार्यक्रम स्वास्थ्य चेतना लेकर के। और अगर बात की जाए आज के विषय की, तो हम आपको बता दें कि पिछले दो एपिसोड भी हमने जिस विषय पर किए, आज भी ज़रूरत उसी विषय पर बात करने की है। हालाँकि उन एपिसोड से एपिसोड दर एपिसोड परिस्थितियाँ बदलती गई, स्थिति बदलती गई है और इसी वजह से सतर्कता बरतने के तरीके, ज़रूरत और जानकारी की भी ज़रूरत में बदलाव हुआ है। और इसी के मद्देनज़र आज का भी विषय कोरोना पर ही है। लेकिन डॉक्टर साहब, जैसे कि मैंने बताया कि परिस्थितियाँ बदलती जा रही हैं, तो क्या बदलाव हमारे जो एहतियात बरतने के तरीके में है उस पर भी आया है?
नंदिनी जी, जो एहतियात हमने पहले एपिसोड में बताए थे, उन सभी एहतियात का, उन सभी सावधानियों का पालन हमें अगर किसी भी प्रकार की इन्फेक्शन से बचाव रखना है, विशेषकर जो कोरोना वायरस है, बड़ा घातक वायरस है, इसी का है, तो इससे अगर बचाव करना है तो हमें अपनी दिनचर्या में, अपने व्यावसायिक और व्यक्तिगत स्तर पर कुछ सावधानियों का पालन करने की आवश्यकता है।
जी। जी। डर इन दिनों इसी का है। जी जी। हम्म। तो सावधानियों का पालन करने की तो आवश्यकता है, ये तो हम जान चुके हैं। तो मैं जानना चाहूँगी कि आज जैसे कि कल है जनता कर्फ्यू का ऐलान, और इसको लेकर के लोग, अच्छी बात यह है कि सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि सभी को जान प्यारी है, जान है तो जहान है, सब चाहते हैं कि हमारा परिवार सुरक्षित रहे। इसको लेकर के काफ़ी कदम उठाए जा रहे हैं। लोग बिल्कुल पैनिक होकर के अपने घरों की ओर रुख कर रहे हैं अनावश्यक तरीके से, तो वो वहाँ पर भी भीड़ देखी जा रही है। कुछ लोग अनावश्यक खरीदारी करते दिखाई दे रहे हैं। मंदिरों की अगर बात की जाए, मंदिर बंद तो कर ही दिए गए हैं, साथ में खासतौर पर प्रसाद वरसाद चढ़ाने पर भी मैंने कई जगह पढ़ा है, खबरों में भी बताया है कि रोक लगा दी गई है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि प्रसाद पर तो चलिए ठीक है, पर घर के अंदर का क्या क्या गलतियां हम करते हैं? पूजन के दौरान मुझे नहीं लगता कि लोगों ने बंद किया होगा, अभी भी हम फूल तो चढ़ाते ही हैं भगवान को। इस तरह का ये तो एक सवाल है, और क्या क्या गलतियां, कहाँ कहाँ सावधानियां बरतने के लिए कहेंगे?
नंदिनी जी, घर में भगवान का पूजा पाठ करना, भगवान की विनती करना, आरती करना किसी भी स्तर पर कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा पैदा नहीं करता।
जी।
आप जब एक मास में, जब एक भीड़ में जाते हैं और कोई एक व्यक्ति अगर इन्फेक्टेड है तो वो हजारों लोगों को ये वायरस का उपहार दे सकता है जो उनके जीवन के लिए घातक हो सकता है, उनकी ज़िंदगी के लिए एक बड़ी समस्या पैदा कर सकता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
इसलिए विभिन्न ऐसे स्थानों पर, चाहे वो पूजा घर हो, मंदिर हो, मस्जिद हो या सामूहिक मिलन के विभिन्न उपक्रम हो, वहाँ पर लोगों को कम से कम इकट्ठा होने की सलाह दी गई है।
जी। हम्म।
मैं व्यक्तिगत रूप से आपसे कहना चाहता हूँ, अपने दर्शकों से कहना चाहता हूँ, घर में आप सुचारू रूप से जिस प्रकार से आप अपनी पूजा पाठ करते थे, भगवान का वंदन स्मरण करते थे, वो पूरी तरह करते रहें। बस इतना ध्यान रखें कि जब भी किसी बाहरी व्यक्ति से मिलें तो कम से कम आप एक मीटर की दूरी, लगभग तीन से चार फीट की दूरी पर उससे बात करें, उससे नज़दीकी मत रखें।
जी।
इसका जो वायरस होता है उसकी अधिकतम क्षमता ढाई से तीन फीट की है जो चलने की, वो इससे ज़्यादा दूर पर इन्फेक्शन नहीं दे सकता।
जी, जी। हम्म, हम्म।
तो हम उससे साढ़े तीन और चार फीट की दूरी रखें, एक मीटर की दूरी रखें तो बचाव कर सकते हैं।
जी।
दूसरा, आप जहां भी पब्लिक की चीजें हैं उन पर अगर आप जाते हैं तो जहां जहां टच करते हैं, या तो अपने हाथों को हर 15-20 मिनट के बाद सैनिटाइज कर लीजिए, या नंदिनी जी एक बहुत अच्छा नुस्खा मैं बताना चाहता हूं जो लगभग 12 से 16 घंटे तक आपके हाथों को वायरस से मुक्त रखने में मदद करेगा।
जी। हम्म, हम्म।
आप घर से निकलते समय दोनों हाथों में नीम का तेल अच्छी तरह लगा लें। अगर आपको अपनी बहुत चिंता है और आप ये समझते हैं कि आप अपने परिवार के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो नीम का तेल बालों में भी ऊपर ऊपर चुपड़ लीजिए और चेहरे पे भी लगा लीजिए, नाक के आसपास, मूछों पे।
जी।
आपको मैं विश्वास पूर्वक ये कहना चाहता हूं कि जो कोरोना वायरस है ये बड़ा घातक वायरस है और ये 400 से 500 माइक्रोन का होता है।
जी।
इस नीम के तेल में जो अभी और दूसरे वायरस हैं, इवन जो 150 माइक्रोन के होते हैं, सवा सौ, एक सौ पच्चीस माइक्रोन के होते हैं, वो तक चिपक के दम तोड़ देते हैं। तो ये तो बड़ा उससे भारी है, इसको तो हम ज़रूर नीम के तेल का इस्तेमाल करके अपनी हिफाजत रख सकते हैं, अपने को स्वस्थ होने के रास्ते पर आगे बढ़ा सकते हैं।
जी।
लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट में चलें, दिन भर बाजार में घूमें।
हम्म, तेल लगा करके घूमने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ हाँ, ये ये जो रास्ता मैंने बताया है ये आपकी सुरक्षा के लिए है कि जब ज़रूरी हो निकलना तो निकलें।
जी, जी।
इस उपाय को करने से ज़्यादा संभावना है, बहुत अधिक संभावना है कि आप इस वायरस से अपना बचाव कर सकें।
हम्म, तो यानी कि बचाव करने की ज़रूरत है, किस तरीके से आप कर सकते हैं, नीम के तेल का इस्तेमाल करने का तरीका बताया। अब अगर कल की बात की जाए, जनता कर्फ्यू हम कर रहे हैं, इस पर लोग घर पर रुकेंगे, हर उम्र के लोग घर पर रुकेंगे, खुद को एक तरीके से आइसोलेट कर देंगे। यहाँ पर सवाल ये है कि बड़े बुजुर्ग तो पूजा कर सकते हैं, पूजा करेंगे मन को शांत करने के लिए, लेकिन बच्चे नहीं मानते हैं, वो किसी ना किसी तरीके से आपस में इकट्ठे होकर के पार्टी करने की कोशिश करेंगे, हो सकता है कि वो ये करें, उनको क्या कहेंगे आप?
जी जी। देखिए, अगर घर परिवार में कोई ऐसा उम्मीद नहीं है कि ये कहीं बाहर गए हों, बाहर से आए हों या कोई इन्फेक्टेड व्यक्ति के संपर्क में आए हों, अगर ऐसी संभावना नहीं है तो घर परिवार के लोग आपस में बैठ के बातचीत कर सकते हैं, हंस बोल सकते हैं, खेल सकते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन अगर किसी एक भी व्यक्ति को सर्दी जुकाम और छींकें भी आ रही हैं तो सजग हो जाइए और उससे दूरी बना लीजिए, उनके लिए एक कमरे को निर्धारित कर दीजिए। अगर ये कोरोना का केस नहीं है तो दो एक दिन में वो अच्छे हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। और अगर जरा भी स्थिति बिगड़ती है तो आप चिकित्सा लेने में विलंब मत करिए।
हम्म।
कोरोना के जिन केसों में जीवन के साथ खतरा पैदा हुआ है उसमें देरी एक बड़ा कारण है। इसलिए जैसे घर में किसी बच्चे को भी आपने देखा कि नंदिनी जी जैसे देखा बच्चा कहीं स्कूल भी नहीं गया, घर ही घर में रहा, भले ठंड के कारण ही उसको सर्दी लग गई, उसको जुकाम हो गया, वो छींके मार रहा है, फीवरेस है, तो आप अपना जो भी उपाय करते हैं वो करें और बच्चे को एक कमरे तक सीमित कर दें, उसको इधर उधर ना खेलने दें और उसके इस्तेमाल किए हुए कपड़े, उसके इस्तेमाल किए हुए चीज़ें, इवन पेन, कॉपी, वो चीज़ें फिलहाल दूसरे बच्चों को ना दें।
जी। हाँ, हाँ। जी। जिसको भी वो छू रहा है, हाँ जी।
अगर ये साधारण फ्लू है, साधारण जुकाम है तो ज़्यादा नहीं, ये तो 12 घंटे 24 घंटे में ठीक हो जाता है। लेकिन अगर ज़रा भी आपको तबीयत खराब होती दिख रही है तो किसी विशेषज्ञ से राय लेने में विलंब ना करें। आप जिला चिकित्सालय में जाके उस बच्चे की जांच करें, जांच कराएं और अगर पॉजिटिव है तो जैसा चिकित्सक सलाह देते हैं वैसा करें, लेकिन ये गलती ना करें अरे बच्चे को तो ठंड ने नहा लिया था ये हो गया है, क्योंकि इसका विंडो पीरियड कई कई बार चौदह दिन तक देखा गया है।
हम्म, हम्म। जी।
विंडो पीरियड वो पीरियड होता है नंदिनी जी, जैसे हम इन्फेक्टेड व्यक्ति के संपर्क में आए, संपर्क में आए तो हम अपनी, अभी हमें दो तीन दिन कुछ नहीं समझ में आएगा, नॉर्मल बिहेव करेंगे, नॉर्मल चलते घूमते बैठते खाते पीते रहेंगे, तो फिर इसका प्रभाव आता है।
हम्म, हम्म। जी।
तो इसका कोरोना जो वायरस है इसका तीन दिन से चौदह दिन तक विंडो पीरियड होता है। ये शरीर के अंदर जाने के बाद, अब मान लीजिए किसी की इम्यूनिटी बहुत अच्छी है, रेजिस्टेंस पावर बहुत अच्छी है, छोटे बच्चों की वैसे ही अच्छी होती है, ये दस दस दिन तक अटैक करता है, अंदर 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 है तो कोशिश करता है हम हावी हो जाएं, लेकिन बच्चों की इम्यूनिटी, उनकी रेजिस्टेंस पावर इसको मार के रख देती है, तो ये समाप्त हो जाता है।
हम्म, हम्म।
लेकिन वो कई केसेस में इसका चौदह चौदह दिन बाद पता चला कि साहब कोरोना पॉजिटिव है। इसलिए जब भी बच्चे का या परिवार के किसी सदस्य को फीवर आए, सांस लेने में दिक्कत हो, और जैसा कि मैंने पहले बताया था, ऐसी खांसी आए जैसे आग में मिर्ची को जलाते हैं, ऐसी सूखी खांसी और लगातार आती जाए, लगातार आती जाए, ये खांसी रुके नहीं। अगर ऐसे कोई लक्षण आते हैं तो विलंब करने की ज़रूरत नहीं है। देश के हित में, अपने परिवार के हित में और उस मरीज के जीवन की रक्षा के लिए तुरंत जांच कराइए। उचित उपचार से वक्त पर अगर इसका उपचार हो जाता है तो कोरोना कोई बुरा प्रभाव जीवन पर नहीं डाल सकता, नहीं डाल पाता है और जीवन की रक्षा हो जाती है।
हम्म, तो कुल मिलाकर के पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ सावधान रहने की ज़रूरत है, सजग रहने की ज़रूरत है। उन सभी उपायों को और सावधानियों को ज़रूर अपनाएं जो डॉक्टर साहब आपको बता रहे हैं। डॉक्टर साहब, बच्चों की तो बात हमने कर ली, लेकिन जो बड़े हैं, जो घर में रहेंगे, कुछ खास तरीके कहते हैं कि जब हम डरे हुए होते हैं तो भगवान याद आते हैं और हवन पूजन में हम लग जाते हैं। बात यहाँ हवन की कर रही हूँ मैं कि क्या हवन एक सही तरीका है घर के वातावरण को शुद्ध करने का? क्या कोरोना पर हम विजय प्राप्त कर सकते हैं हवन के जरिए? कुछ ऐसी खास सामग्री जिनको हमें घर पर इस्तेमाल करना चाहिए?
नंदिनी जी, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा है आपने, बहुत आपको धन्यवाद।
जी।
देखिए, अभी कम से कम तीन ऐसी रिसर्च फाइंडिंग्स हैं जो इंटरनेशनल जर्नल में पब्लिश हो चुकी हैं कि हवन करने से 100 माइक्रोन तक का वायरस उस एरिए से ख़त्म हो जाता है जहां पर हवन कराया जा रहा है।
जी। हम्म, जी। हम्म।
अभी कोरोना वायरस चूंकि नया वायरस है, दिसंबर 19 में इसका ए, नामकरण हुआ है, तो अभी इस पर बहुत बहुत प्रमाणित रिसर्च फाइंडिंग्स नहीं है, लेकिन लेकिन हम ये कहते हैं जब विभिन्न प्रकार की जो हमारी पूर्व की रिसर्च फाइंडिंग्स हैं, इंटरनेशनल फाइंडिंग्स हैं, उनमें ये है कि 100 माइक्रोन तक के वायरस को हवन ख़त्म कर देता है।
जी। जी, जी। लेकिन संभावनाएं फिर भी हैं। जी, जी।
तो हम ये ज़रूर भरोसा रखते हैं कि ये तो साढ़े तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ माइक्रोन का है, ये तो भस्म हो जाएगा, इसकी तो अस्तित्व का ही पता नहीं चलेगा। तो हवन करने से कोई नुकसान नहीं है, हवन करने से फायदा है। हवन करने से केवल वातावरण शुद्ध ही नहीं होता है, बल्कि विभिन्न प्रकार के हानिकारक फंगस, बैक्टीरिया और वायरस से हमें मुक्ति मिलती है।
जी। हम्म, तो यानी कि ये एक सार्थक प्रयास हो सकता है कोरोना से बचने के लिए। लेकिन हवन का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हमने धुआं कर लिया। हवन में ज़रूरी होते हैं वो तत्व, जो सामग्री हम डालते हैं, वो कौन सी सामग्रियां होती हैं जिसका हम पर हमें फ़ायदा देखने को मिलता है?
देखिए नंदिनी जी, ये भी आपने बहुत महत्वपूर्ण बात पूछी।
जी, ज़रूरत ही ऐसी है।
हमारे शास्त्रों में अलग-अलग हवन करने के, अलग-अलग देवी और देवता के हवन करने के लिए अलग-अलग मंत्र और अलग-अलग सामग्री का उल्लेख है।
जी। जी।
लेकिन व्यवहारिक रूप से जो हवन सामग्री हम लोग इस्तेमाल करते हैं, इस हवन सामग्री में अगर हम कुछ मात्रा में कपूर और पिपरमेंट का भी इस्तेमाल कर दें तो ये ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा अच्छा है।
जी।
तो हवन तो देखिए रोज़ नहीं किया जा सकता, घर में एक बड़ी प्रक्रिया होती है एक पूजन के दौरान, लेकिन अगर सामान्य जी, जी।
नहीं, nandini जी, nandini जी, आप 11 आहुति का हवन कर दीजिए, आप बहुत बड़ा लंबा चौड़ा मत करिए, ग्यारह, ग्-, हाँ, 11 गायत्री मंत्र पढ़ दीजिए।
हाँ। जी, जी, ये यही मैं जानना चाहती कि सामान्य लोग कैसे इसको अपना सकते हैं? हाँ। जी, मन भी शांत।
आप, आप जिस भी भगवान को, अ, अपना जो आपके इष्ट हैं उनका जो मंत्र है, गुरु ने आपको जो मंत्र दिया उस मंत्र का 11 आहुतियां दे के उस परमपिता को, उस इष्ट को जिसको आप इस ब्रह्मांड का संचालक मानते हैं, इस ब्रह्मांड का देवता या देवी मानते हैं, उनके चरणों में नमन कर लें।
हाँ। हम्म, तो कपूर और पेपरमिंट का खास आपने बताया है महत्व यहाँ।
हाँ,
जी, तो अगर साधारण लोग हैं जो उठते बैठते समय किस तरह से कुछ कपूर को अपने पास रखा जा सकता है, कोई ऐसा तरीका जो हम इस्तेमाल करके सुरक्षित खुद को महसूस कर सकें?
देखिए, अगर जिनको बहुत खतरा है, जो बहुत सारे लोगों से मिलते हैं
हाँ। जिनको निकलना ही निकलना पड़ रहा है। हाँ।
और जिनकी मजबूरी है, ऐसे लोग नीम के तेल में पिपरमेंट का तेल मिला लें।
जी। जी।
100 ग्राम नीम के तेल में 5 ग्राम पिपरमेंट का तेल मिला लें और इसको अच्छी तरह हिला के पूरे शरीर पे लगा लें और फिर चले जाएं।
जी।
आप देखेंगे, मैं विश्वासपूर्वक आपसे बताना चाहता हूं कि अगर कोरोना वायरस से पीड़ित व्यक्ति भी अगर उसके संपर्क में आता है तो भी बड़ी संभावना है कि वो उससे ग्रसित ना हो। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप पिपरमेंट और नीम का तेल लगा के कोरोना वायरस वाले मरीज के, पीड़ित मरीज से गले मिल लें और साउथ, ये, ये सजगता है और ये भरोसा है कि इससे साधारण स्थिति में जो वायरस का अटैक होगा उससे शरीर अपनी रक्षा कर पाएगा, शरीर आसानी से अस्वस्थ नहीं होगा और हम कोरोना को हरा पाएंगे।
जी। सावधानी तो हर हाल में बरतनी है। हाँ जी। जी। हम्म, तो कोरोना को तो हराना है, हरा पाएंगे भी अगर ये सावधानी आप बरतेंगे, ये उपाय आप करेंगे। एक तरीके का रक्षा कवच है, इससे आप काफ़ी हद तक खुद को, आ, संक्रमित होने से बचा सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं है कि आप फिर बिल्कुल घूमने लग जाएं और उसी बीच में जाने लग जाएं। देखिए, कहा जाता है कि, आ, कुछ खास खाने पाने के भी अगर आप बोलें, कुछ खास ध्यान रखने की ज़रूरत हो, क्या हम इस बीच में ऐसा खाएं जो हमें बचा करके रखे, हमारे इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करे, और कुछ ऐसी चीज़ें जो इस वक्त इस खतरे के समय के दौरान तो बिल्कुल छोड़ ही दें, क्या बताएंगे?
देखिए, मैं अपने दर्शकों को दो सलाह दूँगा।
जी।
पहली सलाह कि junk food, fast food, non veg और तले हुए प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर, इनसे दाल को फ्राई किया, सब्जी को फ्राई किया, ऐसे आहार को अभी सेवन ना करें, ऐसे आहार से अपना बचाव रखें।
जी।
बाजार के खाद्य पदार्थ, विशेषकर होटलों की सब्जियां, दाल, रोटियां, बाजार की चाट, पकौड़ी, इन सबसे दो तीन दिन, एक हफ्ते तक पूरी सख्ती के साथ बचाव रखें। अपने भोजन में इम्यूनिटी इन्हेलर, पौष्टिकता देने वाले, जिनकी मिनरल वैल्यू और जिनकी विटामिन वैल्यू बहुत है, फाइटोन्यूट्रिएंट्स की मात्रा जिनमें भरपूर है, ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन करें। जैसे प्रातःकाल आप पपीता का सेवन कर सकते हैं, फ्रूट्स का सेवन।
जी।
पपीता अच्छा नहीं लगता है, आप एप्पल ले सकते हैं, आप बनाना ले सकते हैं, आप गुआवा ले सकते हैं, आप जो भी मौसम के फल हैं उनका सेवन कर सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, बहुत से लोग नंदिनी जी क्या करते हैं, एक एप्पल खाएंगे, एक आंवले का मुरब्बा खाएंगे, चाय पिएंगे, दो रस्क खाएंगे, एक दो चम्मच दाल मोठ खाएंगे, ये ये संयोग विरुद्ध आहार हो जाता है, जिसका सेवन करने से हमारे, हम अभी कोरोना वायरस की बात कर रहे हैं, वो तो अटैक करेगा या नहीं करेगा वो तो अलग बात है, लेकिन ये आहार हमारे पाचन तंत्र पर और हमारी जो डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं उन पर अटैक करके उनको कमज़ोर करेगा, उन्हें अशक्त करेगा और आपके पाचन संस्थान से जुड़ी हुई विभिन्न तकलीफें और समस्याएं धीरे-धीरे घेर लेंगी।
बढ़ता जा रहा है। जी। बात क्यों? जी।
और ऐसे लोग नंदिनी जी क्या करते हैं, डॉक्टर डॉक्टर बदलते हैं, दवा करते हैं, कुछ आराम मिलता है, लेकिन अपनी आदत तो सुधारते नहीं है, आदत सुधारते नहीं।
हाँ। जी।
डॉक्टर ने, चिकित्सक ने, हाँ, चिकित्सक ने उनकी उनकी समस्या ठीक कर दी, अब फिर उन्होंने वो आदत की, चार दिन बाद, एक हफ्ते, पंद्रह दिन बाद फिर वही दिक्कत हो गई, फिर डॉक्टर डॉक्टर बदलते रहते हैं।
आदत नहीं बदलेंगे, डॉक्टर बदल देंगे। जी। हम्म।
नंदिनी जी आपने बहुत अच्छा स्लोगन दिया कि आदत बदलें, डॉक्टर बदलने की जरूरत नहीं है।
जी, तो बहुत सारी ऐसी ही काम की बातें और भी हैं, सवाल जवाब का सिलसिला चलता रहेगा, लेकिन यहाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा।
जहाँ रोशन हो फिजाएं, उम्मीदें हो नई, जहाँ रोशन हो फिजाएं, उम्मीदें हो नई, दुनिया को देंगे खुशियाँ, जनरेशन हम नहीं, जनरेशन हम नहीं, जनरेशन हम नहीं। दुनिया की हर दिशा में बदलेंगे हम समा, बढ़ेंगे हम खेलेंगे, जीतेंगे ये जहां। We'll rise and shine and lead the way. We'll rise and shine and lead the way. RNS World School. RNS World School. लिखेंगे नई कहानी, नई राहें चुनेंगे, अपने विश्वास के बल पे इतिहास रचेंगे। We'll rise and shine and lead the way. We'll rise and shine and lead the way. RNS World School. RNS World School. RNS World School. RNS World School.
South का best school scholars Playwicz inter college Govindnagar, जहां है arts, commerce and science stream में पढ़ने की सुविधा, हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही। साथ ही Playwicz kid centre Phulwari, PG से यूकेजी तक के बच्चों के लिए। Saraswati Playwicz school English medium class one से फिफ्थ तक के बच्चों के लिए। सभी क्लासेस के लिए admission open. Class six, ninth, eleventh Hindi medium में सभी छात्रों को किताबें फ्री में मिलेंगी। संपर्क करें scholars Playwicz inter college Govindnagar, Kanpur.
Hansraj Modern School makes learning joyful and fun-filled through activities like Science Park, learn by live concepts, Chess Club, learn tactics and strategy, Astronomy Club, Journey Beyond Stars. At Hansraj, education is managed by IITians and professionals who've been through the rigors of competition and can ensure smart careers. Hansraj Modern School, Shivpuri Road, Jhansi.
I am excited to launch MS Dhoni Cricket Academy. The aim is to provide 360 degree training approach with the help of best techniques and technology to sharpen your skills.
मेहमान नवाजी का शाही अंदाज, Khidmat restaurant, covered and open air का खुशनुमा माहौल, फुली एयर कंडीशन, बेहतरीन service, Indian, Mughlai, Chinese and continental food prepared by well trained chef, आपकी खिदमत के लिए हमेशा तैयार। Khidmat restaurant, grand Geet hotel, the mall, Kanpur.
Dhanvantari super speciality hospital, दक्षिण कानपुर का एकमात्र super speciality hospital, CGHS, QCI और एनएबीएच द्वारा प्रमाणित। दक्षिण कानपुर में सभी तरह के विशेषज्ञों से सुसज्जित एकमात्र super speciality OPD, round the clock critical care expert द्वारा कवरेज एवं अत्याधुनिक मशीनों से लैस आईसीयू। कानपुर के एकमात्र विश्व स्तरीय super speciality fully SS modular OT, सभी प्रकार के कैंसर का विश्व स्तरीय इलाज।
ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज स्वास्थ्य चेतना में हम बात कर रहे हैं कोरोना से जुड़ी कुछ गलतफहमियों के बारे में, उपायों के बारे में, क्या कुछ हम कर सकते हैं, इन सभी के बारे में हम बात कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, जिस तरह से हम लगातार अपने दर्शकों को जानकारी दे रहे हैं कि मौजूदा स्थिति के मुताबिक क्या कुछ करने की और क्या नहीं करने की ज़रूरत है। खाने पीने की बात मैंने आपसे कही, क्या कुछ खाना चाहिए, क्या बचना चाहिए, कोई खास ऐसा काढ़ा जो काम आ सके हमारे दर्शकों के हर उम्र के लिए हो, वो बताएँ। मुझे लगता है कि अगर उसका इस्तेमाल करेंगे तो कॉन्फिडेंट भी महसूस होंगे और फ़ायदा तो होगा ही होगा।
नंदिनी जी, एक बहुत अच्छा और बहुत पावरफुल नुस्खा मैं बताना चाहता हूँ और इस हाँ इस नुस्खे में कुछ भी खर्चा भी नहीं है।
जी। हम्म, हम्म। जी, काढ़े का? जी, जी। हाँ, तो बस सुन लीजिए। जी। क्या बात है, बहुत बढ़िया। जी।
आप देखिए, तीन चीजें इसमें उपयोग की जाएँगी।
जी।
पहली चीज, एक हिस्सा जितना पपीते का पत्ते का रस ताजा, ध्यान रखिएगा ताजा रस प्रभावशाली है।
जी।
पपीते के पत्ते के रस को मान लीजिए आपने 30 एम एल लिया
जी।
तो 15 एम एल मतलब उससे आधा आप गुर्च गिलो जो नीम पे चढ़ी होती है इसका रस लीजिए।
हम्म। हम्म।
गिलो के पत्ते इस्तेमाल नहीं किए जाते हैं, गिलो का तना जो होता है उंगली के बराबर मोटा हो, इससे इससे कम मोटा जो तना होता है उसके औषधि गुण अच्छे नहीं होते।
जी, जी, जी। अच्छा, जी।
हाँ, तो इतना हो तो इसका 15 एम एल रस और गिलो से आधा तुलसी की पत्ती का रस, माने सात एम एल, साढ़े सात एम एल तुलसी की पत्ती का रस।
हम्म। जी।
अब इन तीनों चीजों को मिला के गुनगुना कर लीजिए और पी लीजिए। ये जबरदस्त एंटी फंगल है, एंटी बैक्टीरियल है और एंटीवायरल है।
जी।
इसके साथ ही साथ नंदिनी जी, ये हमारे शरीर के अंदर फाइटोन्यूट्रिएंट्स, फाइटोन्यूट्रिएंट्स वो चीज होते हैं खाद्य पदार्थ में, वो रक्षा की सेना होते हैं, रक्षात्मक सेना होते हैं ये।
जी।
तो ये शरीर की रक्षा के लिए एक तो सेना मिल गई, दूसरा इस ये हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, हमारी रेजिस्टेंस पावर को बढ़ाते हैं, और सबसे बड़ी बात है कि अगर कफ प्रकुपित हो गया है, कफ का दोष हो गया है, तो ये पूरी तरह उसको निर्मूल कर देता है। और जितने प्रकार के वायरल इन्फेक्शन होते हैं, इनमें अधिकतम कफ प्रकुपित होने के कारण होते हैं।
जी।
तो नंदिनी जी, इसका सेवन प्रातःकाल एक बार तो सब लोग कर लें।
हम्म।
अच्छा, जो पीड़ित नहीं है, जिनको जुकाम, सर्दी, खांसी नहीं है, फ्लू नहीं है, वो भी इसका सेवन कर सकते हैं। इससे कोई नुकसान नहीं है। इससे तो इम्यूनिटी बढ़ेगी, शरीर की रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ेगी। लेकिन जिनको सर्दी जुकाम है, भले कोरोना से पीड़ित ना हो, वो भी दिन में तीन बार इसका सेवन कर लें।
जी। तो दिन में तीन बार इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। क्वांटिटी बताएँगे कितनी क्वांटिटी हम इसे ले सकते हैं? यह जी हाँ, एक पर पर्सन के लिए।
ये हमने जो बताया है, हाँ, लगभग ये 50 एम एल होता है, जो जवान आदमी के लिए है।
हाँ जी।
बच्चे की उम्र और शारीरिक स्थिति को देखते हुए इसकी मात्रा को आप लोग खुद निर्धारित कर सकते हैं। अगर ज़्यादा भी हो जाएगा तो कोई नुकसान इसका नहीं है, लेकिन कम होने पर फायदा नहीं है। इसलिए जैसे पाँच साल का बच्चा है तो बस पाँच से दस एम एल दे दीजिए।
जी।
अगर पंद्रह साल का बच्चा है तो उसको बीस एम एल, पच्चीस एम एल दे दीजिए। और बूढ़े लोगों को भी बीस से पच्चीस एम एल दे दें, उससे उनका काम सुचारू रूप से चल जाएगा, उनकी इम्यूनिटी बढ़ेगी और जल्दी जल्दी उनको कोई बीमारी नहीं होगी।
हम्म तो ठीक अमाउंट में लें, क्योंकि कम होने पर कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, अगर ज़्यादा हो गया तो नुकसान नहीं होगा, ये अच्छी बात है। देखिए, इस वक्त जो समय चल रहा है, आपातकाल की एक तरह से स्थिति है ये, हम सभी डरे हुए हैं। ऐसे में सामान्य जो कोल्ड होता है उसको लेकर भी डरे हुए हैं, डरना भी चाहिए यहाँ मैं कहूँगी। डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगी कि जो कोल्ड हमें महसूस हो रहा है कि फ्लू होने को है, हल्का सा है और ज़ुकाम महसूस हो रहा है, सर्दी महसूस हो रही है, भले ही वो कोरोना हो या ना हो, लेकिन हमें सावधानी बरतने की ज़रूरत है। कौन सी सावधानियां बरतें, कैसे रिएक्ट करें अगर हम महसूस करें कि कुछ हो रहा है हमें?
दे, देखिए, अगर घर के किसी भी परिवार के सदस्य को छींकें आ रही हैं, सु हाँ सामान्य हो सकती, और सूखी खांसी आ रही है, सूखी खांसी आते आते खांसते खांसते आंख लाल हो जा रही है, चेहरा लाल हो जाता है।
हम्म, ये सामान्य भी हो सकती है। जी जी
जो कोरोना वायरस है, इसका सबसे बड़ा लक्षण नंदिनी जी ये है कि इसमें जो पहले शुरुआती दिनों में जो खांसी शुरू होती है, ये किसी चीज़ से रुकती नहीं है, रुकाए नहीं रुकती है, और खांसने वाला आदमी भी खांसते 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 परेशान हो जाता है।
जी।
एक घंटे में 10-15 मिनट के लिए मुश्किल से खांसी रुकती है। कहीं गर्म पानी पीता है, कहीं खांसी का सिरप पीता है, कहीं कोई दवा खाता है। कोई दवा जब उसको खांसी को नहीं रोक पाती है, तो ये तो वो लक्षण हो गया।
जी।
दूसरा, अगर सामान्य खांसी होती है तो जो घर में उपाय होते हैं कि हल्दी, नमक गुनगुने पानी में डाल के उससे गरारे कर लिए, दिन में तीन चार बार गरारे किए तो गले में जो खिचखिच होती है, गले में कांटे जैसे फंसते हैं या कर्कश आवाज़ हो रही है, उसमें आवाज़, उसमें आराम मिल जाता है। दूसरा, जो साधारण खांसी होती है उसमें कोई भी कफ सिरप देने पर आराम मिल जाता है। तीसरी बात जो सबसे महत्वपूर्ण है कि अगर ये खांसी बढ़ते बढ़ते बुखार भी आ जाए और छींकें भी शुरू हो जाएं तो आपको तुरंत चिकित्सक से परामर्श करके उचित इन्वेस्टिगेशन कराने चाहिए, ताकि चिकित्सक आपके उपचार का सही रास्ता बता सके, सही डिसीजन ले सके कि क्या समस्या है और उसके निदान के लिए किस औषधि की आवश्यकता है।
हम्म, तो सर्दी हो, बुखार हो या किसी भी तरह का आपको जुकाम हो, तुरंत रिएक्ट करते हुए तुरंत डॉक्टर के पास जाएं। इस समय लापरवाही बरतने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसी गलती होगी जिसके लिए आप हो सकता है हमेशा पछताएं। अब जानना चाहूँगी मैं आपसे कि जिस तरह से हम बात कर रहे हैं जनता कर्फ्यू की, जनता कर्फ्यू के लिए हम लोग आह्वान किया जा रहा है, लोग बढ़ चढ़ कर के आगे आ रहे हैं, लेकिन अगर बात की जाए इस बाकी देशों की अगर तुलना में, इटली में भी लोग करते हैं कि शाम के समय जनता कर्फ्यू के दौरान ताली बजा रहे हैं, वो एक तरीके का शोर कर रहे हैं और ठीक उसी तर्ज पर मैसेजेस आ रहे हैं कि यहाँ पर भी शाम को थाली बजाएं, कुछ ना कुछ बजाएं, यानी कि शोर करें। इसका क्या कोई वैज्ञानिक आधार है?
नंदिनी जी, सबसे पहली बात, जनता कर्फ्यू जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपने उद्बोधन में कहा कि इस कर्फ्यू का उद्देश्य केवल इतना है कि ये कोरोना वायरस, जैसे एक वायरस से पीड़ित व्यक्ति है नंदिनी जी, ट्रेन में गया, टॉयलेट इस्तेमाल किया, उसने अपनी कार का हैंडल इस्तेमाल किया, तो ऐसी जगहों पर ये 12 से 24 घंटे तक, कहीं-कहीं तो 24 घंटे से ज़्यादा भी, 30 घंटे तक ये जिंदा बना रहता है।
जी। हाँ। जी।
ये हवा से नहीं फैलेगा।
हम्म।
उस स्थान पर ये टेबल पे अगर कोई संक्रमित व्यक्ति ने छींक दिया तो ये लंबे समय तक बना रहेगा, अब अगर ये 12 घंटे 24 घंटे तक भी बना रहता है तो उसके बाद ये खत्म हो जाता है, फिर इसका प्रभाव शून्य हो जाता है।
टिका रहेगा। जी। जी।
माननीय प्रधानमंत्री जी ने बहुत सोच समझ के ये निश्चय किया है। देखिए, हम लोग शनिवार की रात में सोएंगे, आप अस्सी प्रतिशत जगह शनिवार के बाद रविवार को पूरा जा कर्फ्यू, तो जो ये समाज दुकानों में, इसमें एयरपोर्ट पर, रेलवे स्टेशन पर, बस स्टैंड पर, कार के हैंडल पर, दुनिया के और जगहों पर जहां जहां ये वायरस फैला है, जो कल एक नए व्यक्ति के अंदर इन्फेक्शन फैला सकता है, एक नहीं हजारों लोगों के बीच में इन्फेक्शन फैला सकता है।
जी। जी।
तो ये बारह घंटे तो शनिवार की रात के हुए और पूरा दिन रविवार का, और रविवार की रात, तो ये इतना समय हो जाएगा कि ये वायरस जहां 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 अपना जमा हुआ था, इंतजार कर रहा था कि कोई आए और हम उसको अपनी गिरफ्त में लें, उसका खात्मा हो जाएगा।
जी। जी, तो 24 घंटे, हाँ। जी। हम्म।
अब हमें खतरा किससे होगा? जो इन्फेक्टेड हैं, जो इन्फेक्टेड हैं और दूसरे को इन्फेक्शन दे सकते हैं, तो उनके, उनको ट्रीटमेंट में लेंगे।
जी। जी।
और आम नागरिकों को जितना हमारे मीडिया ने, जितना हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपने उद्बोधन में या और माध्यमों से जितना जानकारी हो गई है, तो आम व्यक्ति मास्क लगाकर, हाथों को सैनिटाइज करके उस सुरक्षा के रास्ते पर चल रहा है कि जल्दी वो इसके संपर्क में ना आए, इससे पीड़ित ना हो पाए। तो ये जो माननीय प्रधानमंत्री जी का जनता कर्फ्यू का ऐलान है, इसके व्यापक अर्थ हैं और ये बड़ी महामारी से बचाने का एक हमारा सशक्त साधन हो सकता है।
जी, तो बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। तो जनता कर्फ्यू का हो चुका है आह्वान, आप सभी भी तैयार हैं, उसका असर आज भी देखा गया। कुल मिलाकर के उद्देश्य यही है कि संक्रमण की जो ये चेन है इसको यही रोक दिया जाए। लेकिन चलते चलते एक बात और कहना चाहूँगी कि अनावश्यक पैनिक ना हो, ज़्यादा खरीदारी ना करें, क्योंकि खरीदारी के चलते जो आप सामान घर पर लाएंगे, कि डॉक्टर साहब मैं गलत हूँ तो आप मुझे प्लीज़ बोलिएगा कि वायरस हो सकता है उसमें, और मुझे नहीं लगता कि आप उतना प्रिकॉशन रख पाएंगे, उतना उन सामानों को सैनिटाइज कर पाएंगे जितना कि ज़रूरी होगा, तो इसका भी ध्यान रखें। तो इसी के साथ ही आज के स्वास्थ्य चेतना में इतना ही। अगले शनिवार फिर हो जाएंगे हाजिर। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।